हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका sankalp math के यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं top fifty questions modern history से, adhunik bharat से वे क्वेश्चन हम लोग पढ़ेंगे फिफ्टी क्वेश्चन जो बार बार एग्जाम्स में आपके पूछे जाते हैं, चाहे वो एसएससी का एग्जाम हो, यूपी ट्रिपल एस सी का हो, Bank, रेलवे, सब में आपसे इसमें से क्वेश्चन आते हैं modern history से। तो उसके हमने top fifty questions उठाए हैं जो ज़्यादा सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं, और इन्हीं का रेफरेंस इन्हीं के रेफरेंस से लगभग लगभग हम पूरी modern history कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, तो आपको क्या करना है, हमारे साथ बिल्कुल धैर्य के साथ में बने रहना है, और बिल्कुल थोड़ा लंबी हो सकती है वीडियो, एक घंटे की लंबी भी हो सकती है, लेकिन इसमें आपको ये वीडियो ख़त्म होने के बाद में आपको modern history के अस्सी परसेंट पार्ट को आप कवर कर लेंगे। ठीक है, तो हम लोग क्वेश्चंस के साथ साथ में उसके उसका एक्सप्लेनेशन भी देखेंगे, और इस तरीके से हम टोटल फिफ्टी क्वेश्चंस कवर करेंगे। पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, मध्यकाल में सर्वप्रथम भारत से व्यापार संबंध स्थापित करने वाले कौन थे? तो देखिए, आपको पता है adhunik bharat की की शुरुआत कहाँ से होती है? चौदह सौ अट्ठानबे में जब वास्को डी गामा इंडिया पहुंचता है। उससे पहले देखो, यूरोप में एक देश है स्पेन और एक है पुर्तगाल। ये फ्रांस है, स्पेन के साथ में लगा हुआ, ये फ्रांस, ये स्पेन और ये ये पुर्तगाल देश है। तो यहाँ से दो नाविक निकलते हैं, एक वास्को डी गामा और एक निकलता है कोलंबस। ठीक है, तो ये दोनों इंडिया की खोज में इंडिया की खोज में निकलते हैं यहाँ से, पुर्तगाल से। तो कोलंबस तो इंडिया की खोज करते करते पहुंच जाता है अमेरिका, ठीक है, नॉर्थ अमेरिका यहाँ। तो और ये वास्को डी गामा यहाँ से आता है, नीचे की तरफ जाता है, और ये तुम्हारा जो अफ्रीका है उसके नीचे से केप ऑफ गुड होप होते हुए और आ जाता है इंडिया। ठीक है, ये यहाँ पर पहुँचता है केरल के तट पर। ठीक है, तो कौन से सन में पहुँचता है? चौदह सौ अट्ठानवे में। तो सबसे पहले अगर हम लोग देखें ऑप्शन के हिसाब से, तो सबसे पहले भारत के साथ संबंध किसने स्थापित किया, व्यापारिक संबंध पुर्तगालियों ने। ठीक है, तो इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग डिटेल्स में देखते हैं। ये लिखा हुआ है, भारत में विदेशी कंपनियों का भारत आगमन एक दृष्टि में, मतलब कैसे कैसे कोई कौन कौन से कौन कौन से देश की कंपनियां भारत में आई व्यापार करने के लिए, और उनका क्रम क्या है, कब कब उनकी स्थापना हुई, ये सब हम देखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले भारत में आ, जो पूछा जाता है, ज़्यादातर पूछा जाता है भारत में आगमन का क्रम।
पुर्तगाली आए, फिर डच आए, ब्रिटिश आए, डेनिश आए, फ्रांसीसी, फिर स्वीडिश। तो P D B D F याद रखो, P D B D F, ठीक है। स्वीडिश सबसे लास्ट में है, इनको इन्होंने ज़्यादा यहाँ पे कुछ इनका खास किया नहीं है। तो बस ये पांच आपको याद रखना है, P D B D F। कई बार आप लोग पढ़ेंगे तो याद हो जाएगा, P D B D F, P D B D F, ठीक है। पहले पुर्तगीज, फिर डच, फिर ब्रिटिश, फिर डेनिश, फिर फ्रांसीसी, ठीक है, तो याद हो जाएगा। लेकिन कंपनियों की जो स्थापना का क्रम है ये थोड़ा सा अलग है, ये P D B D F नहीं है। सबसे पहले ईस्ट इंडिया कंपनी बनी, सॉरी पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी बनी, फिर उसके बाद में अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी बनी, फिर डच, फिर डेनिश, फिर फ्रांसीसी, फिर स्वीडिश। बस इन दोनों के कंपनी बनने का जो क्रम है थोड़ा चेंज है। ब्रिटिश कंपनी बनी तो सोलह सौ में, लेकिन यहाँ आते आते इसको सोलह सौ आठ, सोलह सौ नौ हो गया, ठीक है, सोलह सौ आठ तक यहाँ पे पहुंची। लेकिन डच ईस्ट इंडिया कंपनी जो बनी वो बन गई सोलह सौ दो में और जल्दी ही यहाँ पर इंडिया में आ भी गई। तो इसलिए इनका जो क्रम है P B D D F है, ठीक है। बनने का क्रम बी इधर आ जाएगा और डी इधर आ जाएगा, और बाकी भारत में आगमन का क्रम P D B D F, P D B D F कई बार पढ़ेंगे याद हो जाएगा आपको। अब हम लोग देख लेते हैं कि पुर्तगाली कंपनी कंपनी जो थी सबसे पहले कहाँ पे आई, कालीकट में अपनी कंपनी स्थापित की। ईस्ट इंडिया कंपनी ने सूरत में, डच ने मसूलीपट्टनम में अपनी कंपनी लगाई, डेनिश ने सूतानाती में, फिर फ्रांसीसी ने सूरत में और स्वीडिश ने जोहानबर्ग। आप ये देखोगे जैसा जैसा काम अंग्रेजों ने किया था वैसे वैसे ही फ्रांसीसियों ने भी वही वही काम किया है, ठीक है। तो अंग्रेजों की जहाँ जहाँ कंपनियां होंगी वहाँ वहाँ फ्रांसीसियों की भी होंगी, ठीक है। इन्हीं के बीच में सबसे ज़्यादा संघर्ष भी रहा अंग्रेजी और फ्रांसीसी कंपनियों के बीच में। तो पुर्तगालियों का पहला गवर्नर अल्मीडा, ये पूछा जाता है कई बार, और वास्तविक संस्थापक अल्बुकर्क, अल्बुकर्क, ठीक है। सर थॉमस रो अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी के पहले गवर्नर, और बाकी ये ज़्यादा नहीं पूछे जाते हैं। विर्निच ओ डिहस्तमान, कॉलबर्ट मार्टिन और विलियम यूसेलिक्स, मेन यही दो हैं, ये दो आपको याद रखना है, ठीक है। अल्मीडा सबसे पहला गवर्नर और पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी का वास्तविक संस्थापक Albuquerque, Sir Thomas Roe East India Company के संस्थापक। अगला है वास्को डी गामा भारत कब आया, अभी हम लोगों ने देख लिया चौदह सौ अट्ठानवे में भारत आया था। कहाँ पर आया था? कालीकट के तट पर। ये भी पूछता है किस किसने स्वागत किया था, यहाँ के स्थानीय राजा जमोरिन ने। किसने? जमोरिन ने स्वागत किया था।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन नीला जल योजना से संबंधित है? ठीक है, तो नीला जल योजना देखो, ब्लू वाटर पॉलिसी पुर्तगालियों ने क्या किया था, इंडिया के अंदर पहले हस्तक्षेप नहीं किए, यहाँ पे व्यापार व्यापार ज़्यादा करने के उसमें नहीं रहे। फिर आगे में इन्होंने इंडियन ओशियन पर कब्जा किया। पहले सबसे पहले क्या किया, हिंद महासागर पर कब्जा कर लिया और यहाँ से कोई भी व्यापारिक जहाज निकलते थे किसी भी दूसरे देश के, तो उनको या तो उनसे टैक्स लेते थे या तो उनको लूट लेते थे। तो इसीलिए इनको पुर्तगालियों को समुद्री लुटेरा भी कहा जाता था। ठीक है, तो ये काम किसने शुरू किया, ब्लू वाटर पॉलिसी अल्मीडा ने। किसने? अल्मीडा ने ब्लू वाटर पॉलिसी शुरू की। और अल्बुकर्क फिर उसके बाद में यहाँ पर जाकर के अपना व्यापारिक केंद्र अल्बुकर्क ने स्थापित किया। ठीक है, तो ब्लू वाटर पॉलिसी किससे संबंधित है? पुर्तगालियों से। और पुर्तगाली में भी अगर पूछा जाए कौन से गवर्नर से संबंधित है, तो अल्मीडा ने। अच्छा, पुर्तगालियों की और कौन कौन सी चीज फेमस है? पुर्तगाली तंबाकू, आलू और मक्का, ये तीन चीजें भारत लाए। क्या क्या? तंबाकू, आलू, मक्का। इसके साथ साथ में प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत किसने की? पुर्तगालियों ने। अनानास, पपीता, बादाम, काजू, मूंगफली, शकरकंद, लीची, संतरा, ये सब किसकी है? पुर्तगालियों की ही then है। लेकिन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या क्या इंपॉर्टेंट याद रखना है आपको? एक तो प्रिंटिंग प्रेस इंपॉर्टेंट है, प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत किसने की? पुर्तगालियों ने। तंबाकू और आलू, ठीक है, ये इस पे क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो आपको ये चीज याद रखनी है। तंबाकू, आलू और प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत किसने की है यहाँ पे? पुर्तगालियों ने। अगला क्वेश्चन है, भारत में सोलह सौ तेरह ईस्वी में अंग्रेजों ने पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की? तो अंग्रेजों की जो पहली फैक्ट्री हम लोगों ने देखा ही था, कहाँ थी? सूरत में थी। ठीक है, अगला है, कर्नाटक युद्ध किन किन के मध्य लड़ा गया? देखो, युद्ध जो मेन युद्ध हुए हैं वो अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच में मुख्य संघर्ष जो हुआ है। ठीक है, यहाँ पर पहले पहले यहाँ पर अंग्रेज आए, फिर अंग्रेज ने जैसे सूरत में कोठी स्थापित की, फिर पीछे पीछे से आकर के पुर्तगाली भी सूरत में अपनी कोठी लगा ली उन्होंने। फिर अंग्रेज इधर से बंगाल की तरफ चले गए, तो ये जो फ्रांसीसी भी थे वो भी बंगाल की तरफ चले गए। तो ये क्या हुआ, अंग्रेज जो अगर कर्नाटक, इन अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में युद्ध लड़े गए तीन, वो किस नाम से जाने जाते हैं? कर्नाटक युद्ध के नाम से। ठीक है, तो पूछा जाएगा कर्नाटक युद्ध किनके किनके मध्य लड़ा गया? अंग्रेज और फ्रांसीसियों के मध्य। कर्नाटक युद्ध के बारे में हम लोग देख लेते हैं थोड़ा सा।
देखिए पहला कर्नाटक युद्ध, देखो इनका अंग्रेजों का और फ्रांसीसियों का युद्ध यूरोप में भी चलता रहता था, वहाँ पर भी इनका संघर्ष चलता रहता था। तो जैसे जैसे वहाँ पर युद्ध होने लगता था, यहाँ भी उनकी सेनाएं जो कंपनियाँ होती थी आपस में लड़ने लगती थी। तो सत्रह सौ छियालीस से सत्रह सौ अड़तालीस तक ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार का युद्ध चला वहाँ पर, तो भारत में भी यहाँ पर कर्नाटक का युद्ध इधर चल रहा था। ठीक, वहाँ वहीं पर यूरोप में ही एक्सला सैपल की संधि इनके बीच में हुई। किसके किसके? ब्रिटेन और फ्रांस के बीच में। तो इनके बीच में जब संधि हो गई तो यहाँ पर भी जो कर्नाटक का युद्ध था वो रुक गया। इस युद्ध में फ्रांसीसी की विजय हुई और डुप्ले जो वहाँ का गवर्नर था फ्रांसीसी, उसकी महत्वाकांक्षा बढ़ गई। दूसरा कर्नाटक युद्ध कब हुआ? धीरे धीरे क्या होने लगा, फ्रांसीसियों और अंग्रेजों ने यहाँ के राजनीति में हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया। कहीं पर कोई राज्य है और उसके दो उत्तराधिकारी हैं, ठीक है, राज्य की कुर्सी के लिए लड़ाई हुआ ही करती थी, तो एक को अगर अंग्रेज मदद कर रहे हैं तो दूसरे को फ्रांसीसी मदद करने लगते थे। तो ये आपस में दूसरे को अपनी चाबी बना करके लड़ाते थे। तो ये काम इन्होंने हैदराबाद और कर्नाटक के आंतरिक मामले में विवाद कर विवाद में हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया इन्होंने। तो उनचास से चौवन के मध्य में युद्ध चला। फिर उसके बाद में पौंडीचेरी की संधि हो गई सत्रह सौ चौवन में। इसमें क्या हुआ, अंग्रेजों एवं फ्रांसीसियों ने भारतीय राजाओं एवं नवाबों के आंतरिक मामले में हस्तक्षेप करने का न करने का वादा किया संधि के बाद में, और फ्रांसीसी प्रभुत्व को हानि तथा अंग्रेजों को बड़ा प्रभाव हुआ। इसमें थोड़ा सा अगर हम ये कहें तो फ्रांसीसियों की जो जो पक्ष था वो थोड़ा कमजोर हो गया। अब देखो तीसरा कर्नाटक वार जो हुआ ये सत्रह सौ अट्ठावन में हुआ। देखो सत्रह सौ सत्तावन में सत्रह सौ सत्तावन में अंग्रेजों ने प्लासी जीत लिया था। उसके बाद में इनके पास पैसा तो आ ही गया था और पावर भी आ गई थी थोड़ी सी। तो सत्रह सौ अट्ठावन से लेकर के तिरसठ तक वहाँ पर यूरोप में सप्तवर्षीय युद्ध चल रहा था, उसी से प्रभावित होकर के यहाँ पर भी ये लोग आपस में लड़ने लगे और यहाँ पर इसी में फ्रांसीसियों की बुरी तरीके से हार हो गई। ये पूछा जाता है किस युद्ध में इंग्लिश कंपनियों ने फ्रांसीसियों को पूरी तरीके से पराजित कर दिया। ये सत्रह सौ साठ में हुआ वांडीवास का युद्ध। कौन सा युद्ध हुआ? वांडीवास का युद्ध पूछा जाएगा आपसे तो आप बताएंगे कब हुआ, सत्रह सौ साठ में। इसमें अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों को पूरी तरीके से पराजित कर दिया। समझ में आ गया। प्रथम कर्नाटक युद्ध, द्वितीय कर्नाटक युद्ध, तृतीय कर्नाटक युद्ध। संधियां पूछी जाती हैं, एक्सला सैपल, पौंडीचेरी की संधि और पेरिस की संधि। ठीक है, एक और युद्ध पूछा जाता है वेदरा का युद्ध। वेदरा के युद्ध में अंग्रेजों ने डचों को पूरी तरीके से पराजित कर दिया था, सत्रह सौ उनसठ में हुआ था। सत्रह सौ सत्तावन के बाद में इनके पास अच्छी खासी पावर आ गई थी, पैसा भी आ गया था, तो सत्रह सौ उनसठ में पहले इन्होंने डचों को खत्म कर दिया और सत्रह सौ साठ में इन्होंने फ्रांसीसियों को यहाँ से खत्म कर दिया। तो अब ये इकलौते बचे थे अंग्रेज जो यहाँ पर व्यापार करने वाले थे।
अगला क्वेश्चन है, इंग्लैंड की ईस्ट इंडिया कंपनी की भारत में प्रथम निर्णायक सैन्य सफलता कौन सी मानी जाती है? देखो, प्रथम निर्णायक सैन्य सफलता अगर मानी जाए तो प्लासी का युद्ध हुआ था। प्लासी का युद्ध अगर हम लोग देखें तो प्लासी का युद्ध किसके किसके बीच हुआ था? बंगाल का नवाब था सिराजुद्दौला, ठीक है, यहाँ पर बंगाल था, यहाँ का नवाब कौन था? सिराजुद्दौला। और अंग्रेजों की तरफ से एक था रॉबर्ट क्लाइव। इन दोनों के बीच में प्लासी का युद्ध लड़ा गया और इसमें इसने क्या किया, षड्यंत्र कर करके सिराजुद्दौला के कुछ सैन्यों कुछ सैनिकों को अपने साथ में मिला लिया था, मंत्रियों को भी मिला लिया था और धोखे से सिराजुद्दौला को हरा दिया था। तो प्लासी का युद्ध किसके किसके बीच हुआ? सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के बीच। इसमें धोखे से रॉबर्ट क्लाइव ने सिराजुद्दौला को हराया। फिर बंगाल से सिराजुद्दौला यहाँ पर मारा जाता है, युद्ध के बाद में मार दिया जाता है धोखे से सिराजुद्दौला को। फिर रॉबर्ट क्लाइव ने यहाँ पर जो बंगाल का गवर्नर था, बंगाल का जो नवाब था, वो किसको बनाता है? मीर जाफर को बनाता है। ठीक है, प्लासी का युद्ध खत्म। प्लासी के युद्ध में क्या होता है, सिराजुद्दौला रॉबर्ट क्लाइव की लड़ाई होती है और बंगाल का नवाब कौन बन जाता है? मीर जाफर बन जाता है। उसके बाद कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है। ब्लैक होल की घटना। ब्लैक होल की घटना सत्रह सौ छप्पन में हुई बीस जून को। इसमें क्या होता है, अंग्रेजों अंग्रेज क्या कर रहे होते हैं, दुर्गीकरण कर रहे होते हैं। तो सिराजुद्दौला ने मना कर सिराजुद्दौला मना करता है कि दुर्गीकरण बंद कर दीजिए। उसके बावजूद भी अंग्रेज नहीं मानते हैं। तो सिराजुद्दौला गुस्सा होकर के एक छोटे से कमरे में एक सौ छियालीस अंग्रेज सिपाहियों को बंद कर देता है, जिसमें से एक सौ तेईस मर जाते हैं और तेईस लोग बचते हैं। इसी में से तेईस में से एक व्यक्ति होता है हॉलवेल। ठीक है, तो यही इस ग, इसने ही इस घटना का वर्णन किया है, हॉलवेल ने। फिर उसके बाद में यहाँ पर यही बंगाल में क्या करता है, मानिक चंद को छोड़ करके सिराजुद्दौला वापस चला जाता है। सिराजुद्दौला फिर उसके बाद में जो क्लाइव होता है, रॉबर्ट क्लाइव, वो मानिक चंद को रिश्वत देता है, अपने साथ में मिला लेता है और नवाब के साथ में अलीनगर की संधि कर लेता है। अगला क्वेश्चन है, बक्सर के युद्ध के समय दिल्ली का शासक कौन था? दिल्ली, ये क्वेश्चन करने से पहले कहानी सुन लो पूरी। प्लासी का जब युद्ध हुआ, प्लासी के युद्ध के बाद में अंग्रेजों ने बंगाल का नवाब बना दिया मीर जाफर को। मीर जाफर अंग्रेजों की उम्मीदों पर खरा नहीं उतरा, तो इसको हटा करके फिर मीर कासिम को इन्होंने नवाब बना दिया यहाँ का। मीर कासिम कौन था? मीर जाफर का दामाद था। अब मीर जाफर मीर कासिम जो था थोड़ा सा होनहार नवाब निकला, तो इसने क्या किया, जो अवध का नवाब था अवध का नवाब था शुजाउद्दौला, अवध का नवाब शुजाउद्दौला। और जो दिल्ली का मुगल सम्राट था शाह आलम द्वितीय, दिल्ली का सम्राट कौन था? शाह आलम द्वितीय। इन तीनों के साथ में मिल करके बक्सर के युद्ध के मैदान में किसके साथ में? हेक्टर मुनरो के साथ में युद्ध लड़ा। ठीक है, अंग्रेजों की तरफ से सेनापति कौन था? हेक्टर मुनरो, और इधर से मीर कासिम, अवध का नवाब शुजाउद्दौला और दिल्ली का सम्राट शाह आलम द्वितीय। इन तीनों ने मिलकर के हेक्टर मुनरो के साथ में लड़ा और हेक्टर मुनरो ने इन तीनों को हरा दिया। ठीक है, सीधी सीधी पहला युद्ध था अंग्रेजों के द्वारा जो सीधे सीधे लड़ करके जीता गया था। इस युद्ध के बाद में अंग्रेजों का हौसला और ज़्यादा बढ़ गया। भाई उन्होंने सब कुछ तो हरा दिया था, दिल्ली के सम्राट तक को हरा दिया था, अवध के नवाब को भी हरा दिया और मीर कासिम को भी हरा दिया। इसके बाद में होती हैं दो संधियां इलाहाबाद की। इसी के बाद में इलाहाबाद की संधि फर्स्ट और सेकंड। युद्ध कब होता है? युद्ध ये बक्सर का युद्ध होता था होता है सत्रह सौ चौंसठ में, और इलाहाबाद की संधि सत्रह सौ पैंसठ और सत्रह सौ पैंसठ में, दोनों ही सत्रह सौ पैंसठ में होती है। ठीक है, आगे देखिए अगला क्वेश्चन है, वांडीवास का युद्ध में किसने किसको हराया? ब्रिटिश ने फ्रेंच को फ्रेंच को हरा दिया, ये अभी हम लोग देख चुके हैं पहले ही। अगला क्वेश्चन है, टीपू सुल्तान अंग्रेजों के साथ युद्ध में कब मारे गए? देखिए इस क्वेश्चन को भी करने से पहले पूरी टीपू सुल्तान और मैसूर के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए मैसूर और अंग्रेजों के साथ में चार कुल युद्ध हुए। ठीक है, पहला मैसूर युद्ध टीपू सुल्तान के पिता हैदर अली के साथ में हुआ, दूसरा हैदर अली के साथ में और अंग्रेजों के साथ में हुआ, इसी युद्ध में हैदर अली की मृत्यु हो जाती है। उसके बाद में टीपू सुल्तान जो है नेतृत्व करता है युद्ध का। तीसरा टीपू सुल्तान के साथ होता है, चौथा भी टीपू सुल्तान का के साथ होता है। चौथे युद्ध में टीपू सुल्तान मारा जाता है सत्रह सौ निन्यानवे में। तो आंग्ल मैसूर युद्ध कुल चार हुए हैं। पहले तीन में संधि होती है, संधियां होती हैं मद्रास, मंगलोर और श्रीरंगपट्टनम की। ठीक है, तो तीन संधियां होती हैं। पहले युद्ध में मद्रास की संधि, दूसरे युद्ध में मंगलोर की संधि, तीसरे युद्ध में श्रीरंगपट्टनम की संधि। लेकिन चौथे युद्ध में पूरी तरीके से हार जाते हैं ये लोग और कोई संधि नहीं होती। ठीक है, मैसूर को अंग्रेज जो होते हैं अपने में मिला लेते हैं। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये संधियों से क्वेश्चन आते हैं तो एम एम एस से याद रखेंगे, मद्रास, मंगलोर, श्रीरंगपट्टनम। देखो मद्रास छोटा है, पहले मद्रास आएगा फिर मंगलोर, देखो चार अक्षर का है तो ये बड़ा है तो ये बाद में आएगा। ठीक है, मद्रास, मंगलोर, श्रीरंगपट्टनम, एम एम एस से याद रखेंगे। पहला कब हुआ? सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर तक, फिर अस्सी से चौरासी तक, नब्बे से बानवे तक, और चौथा हुआ निन्यानवे में, और इसी में टीपू सुल्तान की मृत्यु हो जाती है। ठीक है, हैदर अली एकमात्र शासक था दक्षिण भारत का जो अंग्रेजों से पराजित नहीं हुआ। ठीक, दूसरे युद्ध में हैदर अली की मृत्यु हो जाती है, टीपू सुल्तान उसका युद्ध का नेतृत्व करता है। तीसरे में टीपू सुल्तान की स्थिति और ज़्यादा कमजोर हो जाती है। तो अब आपको इस क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा कि टीपू सुल्तान युद्ध में कब मारे गए, सत्रह सौ निन्यानवे में। अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है कौन सुमेलित है, एक सुमेलित है। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध में हैदर अली पराजित हुआ, हैदर अली तो कभी पराजित ही नहीं हुआ है। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध में हैदर अली ने अंग्रेजों को पराजित किया, नहीं, अंग्रेज भी पराजित नहीं हुए। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध में टीपू सुल्तान युद्ध जीता और अपना भूभाग अंग्रेजों को नहीं दिया, नहीं, बहुत सारा भूभाग इसमें अंग्रेजों को देना पड़ा था टीपू सुल्तान को और युद्ध नहीं जीता था। इसमें संधि हुई थी श्रीरंगपट्टनम की, द्वितीय में मंगलोर की और फर्स्ट में मैसूर मद्रास की। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में टीपू सुल्तान पराजित किया गया और युद्ध में दिवंगत हुआ। यही हुआ था चतुर्थ मैसूर युद्ध में सत्रह सौ निन्यानवे में टीपू सुल्तान की मृत्यु हुई थी। तो इसमें से कौन सा आंसर हो जाएगा, डी वाला हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ग्यारहवां क्वेश्चन है, विलियम बेंटिक द्वारा सती प्रथा किस वर्ष समाप्त कर दी गई? विलियम बेंटिक के द्वारा सती प्रथा अठारह सौ उनतीस में खत्म कर दी गई। किसकी किसकी मदद से? राजा राम मोहन रॉय द्वारा। ठीक है, राजा राम मोहन रॉय की मदद से विलियम बेंटिक ने सती प्रथा पर पूरी तरीके से बैन लगा दिया अठारह सौ उनतीस में। कुछ और कानून लाए गए थे अंग्रेजों द्वारा, वो देख लेते हैं। नवजात कन्या हत्या कानून ये सत्रह सौ पंचानवे में खत्म किया गया। बाल हत्या निरोधक कानून अठारह सौ चार में आया। सती प्रथा निषेध कानून अठारह सौ उनतीस में विलियम बेंटिक के द्वारा, ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कई बार। हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम डलहौजी के टाइम पर अठारह सौ छप्पन में लाया गया, ये भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, याद रखना। शारदा एक्ट से क्वेश्चन पूछा जाता है, उन्नीस सौ उनतीस में आया, लॉर्ड इरविन। देखो इस एक्ट में बालकों के लिए विवाह की न्यूनतम आयु अठारह वर्ष तथा बालिकाओं के लिए चौदह वर्ष निश्चित कर दी गई। शारदा एक्ट किससे संबंधित है? विवाह की आयु से संबंधित है, इससे क्वेश्चन पूछा गया है। फिर है हिंदू महिला संपत्ति अधिनियम उन्नीस सौ सैंतीस में आया है। दास प्रथा प्रतिबंध एलनबरो उन्नीस सौ तैंतालीस में, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, दास प्रथा वाला भी याद कर लेंगे। तो तीन चार याद करने हैं। सती प्रथा विलियम बेंटिक अठारह सौ उनतीस में, हिंदू विधवा पुनर्विवाह लॉर्ड डलहौजी अठारह सौ छप्पन में, शारदा एक्ट लॉर्ड इरविन उन्नीस सौ उनतीस में, दास प्रथा प्रतिबंध उन्नीस सौ तैंतालीस में। अगला क्वेश्चन है, भारत में पहली रेलवे लाइन कब चली? डलहौजी के टाइम पे अठारह सौ तिरपन में। तो कहाँ से कहाँ तक चली थी? मुंबई से थाने तक, मुंबई से थाने तक। और भारत में रेलवे का जनक किसको कहा जाता है? लॉर्ड डलहौजी को।
तो रेलवे से दो तीन क्वेश्चन पूछ सकता है। पहली कब चली? अठारह सौ तिरपन में। कहाँ से कहाँ तक चली? मुंबई से थाने के बीच में। भारत में रेलवे का जनक लॉर्ड डलहौजी। अगला क्वेश्चन है, किसके प्रशासन काल में स्थायी बंदोबस्त प्रारंभ किया गया? तो इस क्वेश्चन को भी करने से पहले इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में देख लेते हैं। देखिए, ये स्थायी बंदोबस्त है क्या? भारत में ब्रिटिश जो शासन था, ब्रिटिश कालीन, उसमें भू राजस्व जो व्यवस्था थी, जमीन से जो राजस्व कलेक्ट किया जाता था, जो टैक्स कलेक्ट किया जाता था, वो टैक्स करने का कलेक्ट करने का तरीका था। क्या तीन तरीके थे? एक था स्थायी बंदोबस्त, या इसी को जमींदारी व्यवस्था भी बोलते थे। दूसरा था रैयतवाड़ी व्यवस्था, तीसरी थी महालवाड़ी व्यवस्था। इसमें क्या होता था, जमीन दे देते थे और उसके बदले में टैक्स लेते थे। ये लोग क्या, अंग्रेज लोग क्या करते थे, जमींदारी में जमींदारों को, ठीक है, रैयतवाड़ी में किसानों को जमीन दे दी और उसके बदले में उस पर टैक्स लेते थे। तो स्थायी बंदोबस्त किसने चालू किया? कॉर्नवालिस ने। जमींदारी व्यवस्था किसने स्टार्ट की? कॉर्नवालिस ने सत्रह सौ तिरानवे में। रैयतवाड़ी थॉमस मुनरो ने अठारह सौ बीस में, महान महालवाड़ी विलियम बेंटिक ने अठारह सौ तैंतीस में। ये स्थायी बंदोबस्त कहाँ कहाँ पे थी? बंगाल, बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, बनारस और उत्तरी कर्नाटक में। ठीक है, मतलब अगर हम इंडिया का मैप ऐसे ड्रॉ करें तो कहाँ कहाँ पे, देखिए ये बंगाल वाला हिस्सा, ये बिहार वाला हिस्सा, ये उड़ीसा वाला हिस्सा, उत्तर प्रदेश का कुछ उत्तर प्रदेश, बिहार, बनारस और कर्नाटक का उत्तरी हिस्सा यहाँ पर। ठीक है, यहाँ पर क्या था? स्थायी बंदोबस्त थी। टोटल बहुत ज़्यादा भूभाग नहीं था इसका, सिर्फ उन्नीस परसेंट था। ठीक है, उन्नीस परसेंट। रैयतवाड़ी कहाँ कहाँ पर थी? देखिए बम्बई, मद्रास और असम। बम्बई वाला एरिया, मद्रास वाला एरिया और असम वाला एरिया। इसके बाद में महालवाड़ी व्यवस्था, अगर हम लोग महालवाड़ी व्यवस्था की, की बात करें तो ये कहाँ थी? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रांत और पंजाब, ये वाला रीजन जो है। ठीक है, मध्य प्रांत, ये मध्य प्रदेश वाला और ये पंजाब वाला एरिया, यहाँ पर क्या थी? महालवाड़ी थी। ठीक है, तो ऐसे याद रहेगा। इसके बाद में स्थायी बंदोबस्त में क्या होता था? जम, जमींदार को जमीन दे दी दे दी जाती थी। भूमि अधिग्रहण सदैव के लिए जमींदार को दे दिया गया और उसके बाद में ब्रिटिश सरकार राजस्व की जिम्मेदारी जमींदार को दे देता था और जमींदार उस पर अपना खेती करवाता था और उसके बाद में पैसा लेकर के अंग्रेजों को देता था। रैयतवाड़ी में क्या होता था? समस्त अंग्रेजी भाग भूमि का इक्यावन परसेंट भाग पर रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू थी। इसमें भूमि का मालिक जो होता था डायरेक्ट किसान होता था। ठीक है, रैयतवाड़ी में क्या होता था? भूमि का मालिक डायरेक्ट किसान होता था। इसमें टैक्स कितना था? तैंतीस से पचपन परसेंट लगभग। और महालवाड़ी में कितना था टैक्स? लगभग साठ परसेंट के लगभग। ठीक है, और इसमें लगभग तीस परसेंट भाग था जिस पर महालवाड़ी व्यवस्था लागू हुई थी और इसमें गांव का मुखिया जो होता था वो महालवाड़ी व्यवस्था में टैक्स कलेक्ट करता था। ठीक है, एक गांव है, गांव में जितनी भी ज़मीन है एक मुखिया के अंडर में है और वही सबसे ज़मीन का टैक्स कलेक्ट करके फिर अंग्रेजों तक पहुंचा देगा। तो ये सारी व्यवस्थाएं समझ में आई। तो स्थायी बंदोबस्त किसके द्वारा चालू किया गया? Cornwallis, Ryotwari, Thomas Munro, Mahalwari, William Bentinck. ठीक है, तो अब हमें इस क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा। लिखा हुआ है स्थायी बंदोबस्त किसके द्वारा प्रारंभ किया गया, तो कॉर्नवालिस के द्वारा प्रारंभ किया गया। क्या आंसर हो जाएगा इसका? कॉर्नवालिस। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश शासन के समय अर्थव्यवस्था को खोखला करने या इकोनॉमिक ड्रेन थ्योरी, ठीक है, इकोनॉमिक ड्रेन थ्योरी के सिद्धांत के बारे में पुस्तक किसने लिखी? तो दादा भाई नौरोजी ने लिखी। इकोनॉमिक ड्रेन थ्योरी की पुस्तक किसने लिखी? दादा भाई नौरोजी ने। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? देखिए अठारह सौ अड़तालीस से लेकर के अठारह सौ छप्पन तक, मतलब रायता फैलाने का काम डलहौजी ने किया, लेकिन भुगता किसने? अठारह सौ जब क्रांति हुई अठारह सौ सत्तावन में तब कैनिंग आ गया यहाँ पर, डलहौजी को यहाँ से वापस बुला लिया गया, कैनिंग को यहाँ पे भेज दिया गया। तो क्रांति किसके टाइम पे हुई? कैनिंग के। और हड़प नीति कौन लेकर के आया था? डलहौजी लेकर के आया था। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं हम लोग, क्या क्या क्वेश्चन पूछता है। देखिए प्रमुख केंद्र पूछता है और उनके नेता पूछता है। देखो दिल्ली से इस क्रांति का नेतृत्व किया बहादुर शाह द्वितीय ने, बख्त खां ने। ठीक है, बख्त खां ने इसको बहादुर शाह द्वितीय को अपना राजा नियुक्त करके और इसका अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किया। और इसका दमनकर्ता कौन था? निकलसन और हडसन। दमनकर्ता कौन था? निकलसन और हडसन। फिर उसके बाद में लखनऊ में लखनऊ में बेगम हजरत महल ने इसका नेतृत्व किया क्रांति का, दमनकर्ता थे कैंपबेल। झांसी में रानी लक्ष्मीबाई और तात्या टोपे ने मिलकर के इसके दमनकर्ता थे ह्यूरोज। कानपुर में नाना साहेब और तात्या टोपे, इसके दमनकर्ता भी कैंपबेल थे। तो कानपुर और लखनऊ देखो पास पास है, तो दोनों के दमनकर्ता कैंपबेल ही होंगे। इलाहाबाद में लियाकत अली थे, कर्नल नील। फैजाबाद में मौलवी अहमदुल्ला, कर्नल नील। अब इलाहाबाद और फैजाबाद लगभग एक ही पास में है, थोड़ी दूरी पर, तो कर्नल कर्नल नील हो गए। जगदीशपुर में कुंवर सिंह, इसमें विलियम टेलर और विंसेंट आयर ने इसका दमन किया। बरेली में खान बहादुर खान, विंसेंट आयर ने। फतेहपुर में अजीमुल्ला, जनरल रिनार्ड। तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट है, आपको याद करना है, दिल्ली, लखनऊ, झांसी, कानपुर और जगदीशपुर। ठीक है, इतने तो आपको याद ही कर लेना है, बाकी सारे भी याद कर लेंगे तो कुछ ज़्यादा नहीं है।
तो दिल्ली में निकलसन और हडसन, ठीक है। देखिए निकलसन और हडसन दोनों ही आ रहे हैं, दोनों में सन आ रहा है ना, निकलसन और हडसन, ठीक है। तो सन को आप दिल्ली से रिलेट कर लेना, दिल्ली याद हो जाएगा। कैंपबेल रोड है लखनऊ के अंदर, कैंपबेल लखनऊ और कानपुर दोनों याद हो जाएंगे। झांसी में ह्यूरोज, ठीक है, झांसी की रानी क्या थी, सबके लिए हीरो थी, तो ह्यूरोज याद रख याद कर लेना। बस जगदीशपुर में विलियम टेलर, इतने हो गए। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, वंदे मातरम गीत किसने लिखा? बंकिम चंद्र चटर्जी ने। बंकिम चंद्र चटर्जी की एक पुस्तक थी आनंद मठ, पुस्तक थी आनंद मठ। इसका मुख्य शीर्षक था सन्यासी विद्रोह। बंगाल में अकाल पड़ा, उसके बाद में सन्यासी विद्रोह हुआ, वही मेन इसका शीर्षक था। उसी पुस्तक से वंदे मातरम गीत लिया गया है। तो इसके लेखक कौन है? बंकिम चंद्र चटर्जी। अगला क्वेश्चन है, संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? संथाल विद्रोह मेनली अठारह सौ सत्तावन के जस्ट पहले हुआ, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से जस्ट पहले हुआ, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से जस्ट पहले, एक साल पहले कौन सा विद्रोह हुआ या तुरंत पहले कौन सा विद्रोह हुआ, तो संथाल विद्रोह। इसका नेतृत्व किसने किया? सिद्धू कानू और भैरव चांद, ये चारों भाई थे। तो इसका आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों, ठीक है, इसका आंसर सी हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, कुछ इसमें जनजाति विद्रोह लिखे हुए हैं और उसमें से भील विद्रोह सेवाराम और त्र्यंबक, इसके बाद में खासी विद्रोह राजा तीरथ सिंह, याद करना है खासी विद्रोह कहाँ होगा, खासी पहाड़ी पर। इसके बाद कोल विद्रोह बुद्धो भगत और गंगा नारायण, छोटा नागपुर का एरिया। खोंद विद्रोह चक, चक्र विसोई खोंदमल। संथाल विद्रोह सिंधु का सिद्धू कानू, राजमहल की पहाड़ियाँ। और उसके बाद मुंडा विद्रोह बिरसा मुंडा, छोटा नागपुर नागपुर का पठार। भील विद्रोह दौलत सिंह, बांसवाड़ा राजस्थान के राजस्थान वाला एरिया। चेंचू विद्रोह हनुमंत, नल्लामलाई पहाड़ी आंध्र प्रदेश में, ठीक है। तो इसमें आपको ये कुछ एक हैं इम्पोर्टेंट, वो आपको याद कर लेने हैं। इसके आगे देखते हैं, इसके बाद आता है उन्नीस सौ इक्कीस का मोपला विद्रोह कहाँ हुआ? मोपला विद्रोह केरल में, ठीक है। मोपला विद्रोह बहुत इंपॉर्टेंट है, उन्नीस सौ इक्कीस में हुआ था, कहाँ पर हुआ? केरल में। अगला question, Asiatic Society of Bengal के संस्थापक कौन थे? Sir William Jones, ठीक है। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के संस्थापक कौन थे? Sir William Jones. इसके बाद में कुछ सभा और समाज हैं, वो देख लेते हैं हम लोग। आत्मीय सभा की स्थापना राजा राम मोहन रॉय, ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन रॉय। राजा राम मोहन रॉय के बारे में दो चीज याद रखना, आत्मीय सभा और ब्रह्म समाज।
ब्रह्म समाज की स्थापना अठारह सौ अट्ठाईस में, आत्मीय सभा अठारह सौ पंद्रह में। इसके बाद में धर्म सभा राधाकांत देव, तत्वबोधिनी सभा दे, देवेंद्रनाथ टैगोर, तत्वबोधिनी सभा। इसके बाद में परमहंस मंडली दादोबा पांडुरंग, राधा स्वामी सत्संग तुलसीराम, भारतीय ब्रह्म समाज केशवचंद सेन। ठीक है, ब्रह्म समाज अलग है, राजा राममोहन रॉय और उन्हीं के शिष्य थे केशवचंद सेन, भारतीय ब्रह्म समाज की स्थापना की, इसी में से ब्रेक करके। प्रार्थना समाज आत्माराम पांडुरंग, आर्य समाज स्वामी दयानंद सरस्वती। इस पे टिक लगाएं, इंपॉर्टेंट है, इसका ईयर भी आपको याद करना है। आर्य समाज अठारह सौ पचहत्तर, ब्रह्म समाज अठारह सौ अट्ठाईस, ठीक है, और उसके बाद में प्रार्थना समाज अठारह सौ सड़सठ, ये याद करना है। इसके बाद में Theosophical Society madam H P Blavatsky और हेनरी अल्कॉट, ठीक है, थियोसॉफिकल सोसाइटी हो गया। साधारण ब्रह्म समाज शिवनाथ शास्त्री आनंद मोहन बोस, इन्होंने किया। दक्कन शिक्षा समाज G G Agarkar, Indian National Social Conference M G Ranade, Dev Samaj Shivnarayan Agnihotri, Radha Ramakrishna Mission Swami Vivekananda, important है। रामकृष्ण परमहंस इनके गुरु का नाम था, उन्हीं पे उन्हीं के नाम पे इन्होंने रामकृष्ण मिशन स्टार्ट किया। भारत सेवक समाज जी के जी गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है। तो इतने इसमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट है याद करने हैं आपको। रामकृष्ण मिशन बिल्कुल याद रखना है अठारह सौ सत्तानवे में। उसके बाद में अठारह Bharat Sevak Samaj Gopal Krishna Gokhale, Theosophical Society madam H P Blavatsky, Poona Sevak Seva Sadan Shrimati Ramabai Ranade, Social Service League N M Joshi, Seva Samiti Hridaynath Kunzru, Nirankari Dayaldas, Darbar Singh Ratandas, Namdhari Ram Singh, ठीक है। आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी द्वारा दक्षिण अफ्रीका में प्रकाशित समाचार पत्र का नाम क्या था? तो दक्षिण अफ्रीका में इंडियन ओपिनियन, ठीक है, वहां पे अपना ओपिनियन रखा, तो इंडियन ओपिनियन कहाँ कहाँ पे प्रकाशित किया गया? दक्षिण अफ्रीका में, ठीक है। आगे देखते हैं, हरिजन के हरिजन का जहां पर भी नाम आएगा महात्मा गांधी आएगा उसमें। हरिजन इन्होंने पत्रिका भी प्रारंभ की थी, और जो दलित लोग होते हैं, जो पिछड़े लोग होते हैं समाज के, उनको इन्होंने हरिजन भी कहा था, ठीक है। लिखा है निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित है? देखो महात्मा गांधी मूक नायक नहीं, गलत है। बाल गंगाधर तिलक यंग इंडिया गलत, एनी बेसेंट कॉमनवेल ये सही है, ठीक है। बी आर अम्बेडकर केसरी नहीं। इसमें देखो मूक नायक किसने लिखा है? भीमराव अम्बेडकर ने। यंग इंडिया महात्मा गांधी, बाल गंगाधर तिलक केसरी और एनी बेसेंट कॉमनवेल। तो सही सीधा सीधा सुमेलित पूछा गया था, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एनी बेसेंट। याद रहेगा, Mook Nayak B R Ambedkar, Mahatma Gandhi Young India, Bal Gangadhar Tilak Kesari.
अगला है, निम्नलिखित में से किसको अंग्रेजी सरकार ने काको काकोरी षड्यंत्र के मामले में फांसी चढ़ा दिया? तो इसमें रामप्रसाद बिस्मिल। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, किसने कहा था? रामप्रसाद बिस्मिल ने। कुछ महत्वपूर्ण क्रांतिकारी घटनाएं इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है तो देख लेते हैं। एक है अलीपुर षड्यंत्र केस, इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। इसमें किसको किसको क्रांतिकारी, इसमें कौन कौन थे? खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चंद चाकी। ठीक, अलीपुर षड्यंत्र केस में कौन कौन थे? मुजफ्फरपुर में खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी। इसके बाद में काकोरी ट्रेन डकैती कांड, इसका नाम बदल करके अब काकोरी ट्रेन एक्शन कर दिया गया है। ये उन्नीस सौ पच्चीस में हुआ काकोरी में, रामप्रसाद बिस्मिल और बसंत कुमार। इसके बाद शस्त्रागार डकैती कांड, ये चटगांव में हुआ है। इसके क्रांतिकारी कौन थे? सूर्य सूर्य सेन थे। जनरल डायर हत्याकांड उन्नीस सौ चालीस में हुआ लंदन में, उधम सिंह ने जनरल डायर को मारा था। अगला क्वेश्चन है, इंकलाब जिंदाबाद किसने कहा? इसका इंकलाब जिंदाबाद का नारा किससे जुड़ा हुआ है? सरदार भगत सिंह के से जुड़ा हुआ है। ठीक है, इंकलाब जिंदाबाद किसने कहा? सरदार भगत सिंह ने। कुछ नारे हैं, इनको आप पढ़ लीजिए। इंकलाब जिंदाबाद भगत सिंह, दिल्ली चलो सुभाष चंद्र बोस, करो या मरो महात्मा गांधी, जय हिंद सुभाष चंद्र बोस, पूर्ण स्वराज नेहरू, हिंदी हिंदू हिंदुस्तान भारतेंदु हरिश्चंद्र, वेदों की तरफ लौटो दयानंद सरस्वती, आराम हराम है जवाहरलाल नेहरू, हे राम महात्मा गांधी, भारत छोड़ो महात्मा गांधी, जय जवान जय किसान लाल बहादुर शास्त्री, मारो फिरंगी को मंगल पांडे। बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में, तो इसको रट लेना है। वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी, अभी हम लोगों ने क्वेश्चन भी देखा। जनगणमन अधिनायक जय है रविन्द्रनाथ ठाकुर, सम राज साम्राज्यवाद का नाश हो भगत सिंह, स्वराज्य हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है बाल गंगाधर तिलक, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है रामप्रसाद बिस्मिल, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा इकबाल, साइमन कमीशन वापस जाओ लाला लाजपत राय। साइमन कमीशन का विरोध करते हुए लाला लाजपत राय के सर पे लाठी लगी पुलिस की और उनकी मृत्यु हो गई थी। Who lives in India dies, who lives if India dies Jawaharlal Nehru. तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा जवाहरलाल नेहरू। मेरे सिर पर लाठी का एक प्रहार अंग्रेजी शासन में ताबूत की कील साबित होगा लाला लाजपत राय। मुसलमान मूर्ख थे जो उन्हें सुरक्षा मांगी मांग सुरक्षा की मांग की और हिंदू उनसे भी मूर्ख थे जो उन्होंने उस मांग को ठुकरा दिया, अबुल कलाम आजाद ने कहा। इसके बाद वह कौन थे जिन्होंने गदर पार्टी को स्थाप को स्थापित किया? गदर पार्टी लाला हरदयाल।
उन्नीस सौ पाँच में बंगाल विभाजन के समय वायसराय कौन था? कर्जन। लॉर्ड कर्जन ने क्या किया था? बंगाल का विभाजन कर दिया था, ये पूर्वी और ये पश्चिमी बंगाल कर दिया था, सांप्रदायिक हिंसा को बढ़ाने के लिए, सांप्रदायिक सांप्रदायिकता को बढ़ाने के लिए। The the grand old man के नाम से कौन जाना जाता था? दादा भाई नौरोजी को ग्रैंड ओल्ड मैन कहा जाता था। उन्नीस सौ नौ में इंडिया काउंसिल एक्ट में किस बात की व्यवस्था की गई? देखो उन्नीस सौ पाँच में क्या हुआ, बंगाल का विभाजन हुआ, ठीक है, और उसी के बाद में उन्नीस सौ छह में मुस्लिम लीग की स्थापना हो गई और मुस्लिम लीग कांग्रेस से अलग हो गई। उन्नीस सौ सात में गरम दल नरम दल अलग हो गए, ठीक है, गरम दल और नरम दल भी अलग हो गए। तो फूट चल रही थी, एक तरफ भारत में चीज़ें बिखर रही थी, तो उस टाइम पे सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व भी लेकर के आ गए थे उन्नीस सौ नौ में Morley Minto reform. Morley Minto reform आए और उसमें किस चीज़ की बात की गई? सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की बात की गई। अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ बारह ईस्वी में जब राजधानी कलकत्ता से दिल्ली आई तब उस समय भारत का वाइसरॉय कौन था? Lord Hardinge. देखिए उन्नीस सौ ग्यारह में दिल्ली दरबार हुआ, उसमें बंगाल विभाजन को रद्द कर दिया गया, बंगाल विभाजन को ख़त्म कर दिया गया जो बंगाल विभाजन हुआ था उन्नीस सौ पाँच में, और वहाँ से जो कलकत्ता से राजधानी थी वो दिल्ली ट्रांसफ़र हो गई। कब हुई? उन्नीस सौ ग्यारह में आदेश दिया गया, उन्नीस सौ बारह में दिल्ली ट्रांसफ़र हो गई इसकी राजधानी। उस टाइम कौन था? Lord Hardinge. अगला है क्वेश्चन, दक्षिण अफ्रीका में रहने वाले की अवधि महात्मा गांधी में ने जिन पत्रिका का प्रकाशन किया उसका नाम क्या था? Indian opinion. हमने हम लोगों ने अभी देखा, अभी इससे पहले भी ये क्वेश्चन कर चुके हैं हम लोग। इंडियन ओपिनियन महात्मा गांधी ने साउथ अफ्रीका में रह करके लिखी थी, प्रकाशित की थी। महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत किस वर्ष लौटे? उन्नीस सौ पंद्रह में, ठीक है, नौ जनवरी को लौटे थे, तो इसी दिन प्रवासी दिवस भी मनाया जाता है। अगला है महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? देखिए महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले। महात्मा गांधी के राजनीतिक जीवन में निम्नलिखित घटनाओं का कालक्रम क्या है? तो इसमें देखिए, चंपारण उन्नीस सौ सत्रह, अहमदाबाद मिल हड़ताल उन्नीस सौ अठारह, सीक्वेंस देखते रहिए। खेड़ा आंदोलन उन्नीस सौ अठारह में इन्होंने खेड़ा का भी आंदोलन किया।
और असहयोग आंदोलन उन्होंने उन्नीस सौ बीस में स्टार्ट किया। ठीक है, बीस से जो बाईस तक चला था, चौरा चौरी हत्याकांड के बाद में बंद कर दिया गया था। सबसे पहले आने के बाद में ये चंपारण बिहार चले गए। उसके बाद में अहमदाबाद आए, मिल मजदूर मिल में हड़ताल की। उसके बाद में खेड़ा आंदोलन किया। ठीक है, तो ये सीक्वेंस है इसका उन्नीस सौ सत्रह, उन्नीस सौ अठारह, उन्नीस सौ अठारह और उन्नीस सौ बीस। तो ये सीक्वेंस याद रखेंगे, क्या हो जाएगा वन टू थ्री फोर, ये बी आंसर हो जाएगा। तो महात्मा गांधी के जीवन से हम लोग थोड़ी चीज़ें देख लेते हैं। देखिए, चंपारण सत्याग्रह जो है उन्नीस सौ सत्रह में हुआ, पहला वास्तविक किसान सत्याग्रह था जो तिनकठिया प्रणाली से संबंधित था। तीन बटे बीस भाग पर नील की खेती के विरुद्ध सत्याग्रह किया गया था किसानों द्वारा, जिसे तिनकठिया प्रणाली कहा जाता था। किसानों को जबरदस्ती अपने जमीन के तीन बटे बीस भाग पर नील की खेती करनी पड़ती थी और नील उस टाइम पे नील की उपयोगिता खत्म हो गई थी। ठीक है, सिंथेटिक कलर्स यूज किए जाने लगे थे, फिर भी उपयोगिता खत्म होने के बावजूद किसानों को नील की खेती करनी पड़ती थी। इसका विरोध करने के लिए कौन सा आंदोलन किया गया? ये चंपारण सत्याग्रह किया गया। ठीक है, इसके बाद अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन हुआ, इन्होंने महात्मा गांधी ने इसमें भाग की भाग कर लिया और भूख हड़ताल की उन्नीस सौ अठारह में। खेड़ा सत्याग्रह भी उन्नीस सौ अठारह में हुआ, ये प्रथम पूर्ण किसान सत्याग्रह था इसमें। ठीक है, पूरी तरीके से किसानों ने भाग लिया। खिलाफत आंदोलन उन्नीस सौ उन्नीस में, प्रथम असहयोग आंदोलन की अभिव्यक्ति यहीं से शुरू हुई और उन्नीस सौ बीस में खिलाफत आंदोलन असहयोग आंदोलन के साथ में मिलकर के एक बड़ा आंदोलन स्टार्ट किया गया, असहयोग आंदोलन। ये प्रथम जन आंदोलन की अभिव्यक्ति थी। सविनय अवज्ञा आंदोलन उन्नीस सौ तीस में दांडी मार्च के बाद में स्टार्ट किया गया। फिर उसके बाद उन्नीस सौ चालीस में व्यक्तिगत सत्याग्रह महात्मा गांधी ने किया, दिल्ली चलो अभियान भी इसको कहा जाता है, दिल्ली चलो अभियान। भारत छोड़ो आंदोलन उन्नीस सौ बयालीस में स्टार्ट किया गया महात्मा गांधी द्वारा, करो या मरो का इसी में नारा दिया गया भारत छोड़ो आंदोलन में लास्ट में। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा? सुभाष चंद्र बोस ने महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहा था। बारदोली सत्याग्रह बारदोली सत्याग्रह उन्नीस सौ अट्ठाईस का नेतृत्व किसने किया? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया। इसी में यहाँ की महिलाओं ने इनको सरदार की उपाधि दी थी। ठीक है, तो बारदोली सत्याग्रह के बाद में वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि मिली, किसके द्वारा दी गई? वहाँ की महिलाओं के द्वारा। रॉलेट एक्ट भारत में लागू किया गया। देखो उन्नीस सौ उन्नीस में रॉलेट एक्ट आया, इसको काला कानून के नाम से भी जाना जाता था। इसमें बिना अपील बिना दलील उठा करके जेल में डाल देते थे अंग्रेज। तो इसका विरोध करने के लिए ही जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ, जलियांवाला बाग कांड हुआ, उसी का विरोध चल रहा था। तो उन्नीस सौ उन्नीस में ही रॉलेट एक्ट भी आया, उन्नीस सौ उन्नीस में ही जलियांवाला हत्याकांड भी हुआ और उसी के उसी के बाद में उन्नीस सौ बीस में असहयोग आंदोलन चलाया गया इसी के विरोध में। ठीक है, तो ये सीक्वेंस अगर आपको पता है, क्रोनोलॉजी अगर आपको पता है तो आप history में अच्छे से चीज़ें रिलेट कर पाएंगे। तो क्रोनोलॉजी की वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी जाएगी, पहले से पड़ी हुई है, आप देख लेंगे। उसमें पूरी जितने भी इवेंट्स हुए हैं उनकी सिर्फ क्रोनोलॉजी डेट उनकी बताई गई है, तो वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसको भी देख लेंगे आप लोग। अगला क्वेश्चन है उन्नीस सौ तीस उन्नीस तेरह मार्च उन्नीस सौ चालीस को सर माइकल ओ डायर को गोली मार गोली से मार दिया। किसने मारा? उधम सिंह ने। अभी हम लोगों ने इससे पहले भी हम लोगों ने देख लिया है। तो उन्नीस सौ चालीस में जनरल डायर को किसने मारा? उधम सिंह ने। जनरल डायर कौन था? देखो जनरल डायर वही था जिसने जलियांवाला बाग में जलियांवाला बाग में गोली चलाने का जिसने आदेश दिया था। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन चौरी चौरा कांड की वास्तविक डेट है? तो इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना। चार फरवरी उन्नीस सौ बाईस को चौरी चौरा कांड हुआ था। गोरखपुर जिले में एक जगह का नाम है चौरी चौरा, ठीक है। गोरखपुर कहाँ है? यूपी में है, ठीक है। वहाँ पर क्या किया था, पुलिस वालों को जेल में बंद करके, पुलिस वालों को थाने के अंदर ही बंद करके वहाँ पे आग लगा दी गई थी। इसलिए असहयोग आंदोलन महात्मा गांधी ने बंद कर दिया था, ठीक है। उन्नीस सौ बाईस में ही, उन्नीस सौ बीस से असहयोग आंदोलन चल रहा था और उन्नीस सौ बीस में उन्नीस सौ बीस से उन्नीस सौ बाईस तक चला। उन्नीस सौ बाईस में चौरी चौरा कांड हो गया। फिर उसके बाद में महात्मा गांधी ने अपना असहयोग आंदोलन बंद कर दिया। अगला क्वेश्चन है साइमन कमीशन भारत किस वर्ष आया? तो इसको याद रखेंगे। साइमन कमीशन देखो उन्नीस सौ सत्ताईस में इसका निर्माण हुआ, लेकिन उन्नीस सौ अट्ठाईस में भारत आया, ठीक है। मतलब वही नवंबर दिसंबर में इसका गठन किया गया और फरवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस में ये इंडिया में पहुंचता है, ठीक। देखा उन्नीस सौ तीस में सविनय अवज्ञा आंदोलन किया गया। कहाँ से सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया गया? डांडी से। अगला क्वेश्चन, गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर हुआ। देखिए उन्नीस सौ तीस में सविनय अवज्ञा आंदोलन स्टार्ट किया गया, फिर इरविन साहब आए उन्नीस सौ इकतीस में, कहा कि आप आंदोलन बंद कर दो और लंदन में गोल मेज सम्मेलन हो रहे हैं, उसमें आप भाग लीजिए और अपनी बात कहिए, वहाँ पर आपकी बात सुनी जाएगी। तो तो महात्मा गांधी उन्नीस सौ इकतीस में गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए पहुंचे, वहाँ पर उनकी बात शुरू सुनी नहीं गई, तो वापस आकर के उन्नीस सौ बत्तीस से इन्होंने फिर से आंदोलन अपना शुरू कर दिया। गांधी इरविन समझौता क्या था? सविनय अवज्ञा आंदोलन को बंद करके गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए गांधी जी को मनाने के लिए। कब हुआ? उन्नीस सौ इकतीस में। तीस में आंदोलन शुरू हुआ, इकतीस में गांधी इरविन समझौता हुआ। तो इकतीस में गांधी जी ने कौन से गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? दूसरे गोलमेज सम्मेलन। पहला फर्स्ट वाला जो था वो उन्नीस सौ तीस में हुआ, सेकंड वाला उन्नीस सौ इकतीस में, और थर्ड वाला कब हुआ? उन्नीस सौ बत्तीस में। महात्मा गांधी ने किस में भाग लिया था? दूसरे में। वे कौन से भारतीय थे जिन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था? वो थे बी आर अम्बेडकर। ठीक है, भीमराव अम्बेडकर ने पहले, दूसरे, तीसरे उन्नीस सौ तीस, इकतीस, बत्तीस में तीनों में गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया? तो बी आर अम्बेडकर, हम लोग देख चुके हैं इसको। अगला क्वेश्चन है, बी आर अम्बेडकर व गांधी जी के बीच एक समझौता हुआ। देखो, एक पूना पैक्ट होता है, ठीक है, पूना पैक्ट में भीमराव अम्बेडकर और गांधी जी के बीच में समझौता होता है। पूना पैक्ट में गांधी जी और भीमराव अम्बेडकर के बीच में समझौता होता है। लखनऊ समझौता किससे संबंधित है? कांग्रेस की गरम दल और नरम दल और मुस्लिम लीग इस समझौते में एक हो गए। ठीक है, जो उन्नीस सौ छह में अलग हो गई थी मुस्लिम लीग वो, और उन्नीस सौ सात में जो गरम दल अलग हो गया था वो सब कांग्रेस में मिल गए। ये हुआ लखनऊ समझौते में। उसके बाद है क्रिप्स मिशन किस वर्ष भारत आया? क्रिप्स मिशन उन्नीस सौ बयालीस में आया। अगला क्वेश्चन, वर्ष उन्नीस सौ बयालीस क्यों महत्वपूर्ण है? देखिए, क्रिप्स मिशन भारत आने के बाद में भारत की मांगे पूरी नहीं हुई। उसके बाद में महात्मा गांधी ने उन्नीस सौ बयालीस में अपना अंतिम आंदोलन स्टार्ट किया, भारत छोड़ो आंदोलन। ठीक है, इसी में उन्होंने करो या मरो का नारा दिया। तो भारत छोड़ो आंदोलन कब कब प्रारंभ किया गया? उन्नीस सौ बयालीस में। तो वर्ष उन्नीस सौ बयालीस महत्वपूर्ण है भारत छोड़ो आंदोलन के लिए। करो या मरो नारा किसने दिया? महात्मा गांधी ने, हम लोग देख चुके हैं। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की? सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की। अगला है, आजाद हिंद फौज का विचार सबसे पहले किसने सुझाया? मोहन सिंह ने आजाद हिंद फौज का विचार सुझाया। I N A की स्थापना किस वर्ष हुई? ये भी उन्नीस सौ बयालीस में ही हुई। उन्नीस सौ बयालीस में एक तो भारत छोड़ो आंदोलन और दूसरा I N A की स्थापना हुई। ठीक है, दो महत्वपूर्ण काम है, याद रखना। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन है, देशबंधु की उपाधि किससे संबंधित है? तो चितरंजन दास जो सी आर दास हैं उनको देशबंधु की उपाधि मिली थी। इन्होंने स्वराज पार्टी की स्थापना की।
जब उन्नीस सौ बाईस में महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन बंद कर दिया तो चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू मिलकर के उन्नीस सौ तेईस में इन्होंने स्वराज पार्टी की स्थापना की। कुछ लीडर्स के निक नेम्स हैं वो हम लोग देख लेते हैं। महात्मा गांधी को फादर ऑफ नेशन या बापू या महात्मा कहा गया। जवाहरलाल नेहरू का का निक नेम है चाचा नेहरू। सुभाष चंद्र बोस को नेताजी और प्रिंस ऑफ पैट्रियट। रविन्द्रनाथ टैगोर को कवि गुरु और गुरुदेव। बाल गंगाधर तिलक को मराठा केसरी लोकमान्य के नाम से। लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी। दादा भाई नौरोजी को grand old man of India, ये हमने क्वेश्चन में भी देखा। चितरंजन दास को देशबंधु, अभी हम लोगों ने पढ़ा। महाराजा रणजीत सिंह को शेर पंजाब। खान खान अब्दुल गफ्फार खान फ्रंटियर गांधी के नाम से। के Kelappan Kerala Gandhi. Sarojini Naidu Nightingale of India. इसके बाद में वल्लभ भाई पटेल को इंडियन बिस्मार्क भी कहा जाता है, आयरन मैन ऑफ इंडिया और सरदार भी। म, मदन मोहन मालवीय महा, को महामना, भगत सिंह को शहीद आजम या शहीद भगत सिंह, बिपिन चंद्रपाल को बंगाल टाइगर, राजा राम मोहन रॉय को, कहीं पर भी इंडियन रेनेसा की बात आएगी वहां पर राजा राम मोहन रॉय की बात आएगी, ठीक है। तो father of Indian Renaissance, maker of modern India, morning star of Indian Renaissance, तो किसका नाम आएगा? राजा राम मोहन रॉय का। चंद्रशेखर आजाद को आजाद की उपाधि, टीपू सुल्तान को tiger of Mysore, Jayaprakash Narayan Loknayak, Charles Freer Andrews Deenbandhu, B R Ambedkar को बाबा साहेब। अगला क्वेश्चन, अगला और लास्ट क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। कांग्रेस की बात अब अभी तक हम लोगों ने नहीं की, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? अठारह सौ पचासी में। इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं डिटेल में। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का की स्थापना किसने की? ए ओ ह्यूम ने की। किसने की? ए ओ ह्यूम ने दिसंबर अठारह सौ पचासी में। इसका पहला अधिवेशन पुणे में होने वाला था, लेकिन वहां पर प्लेग फैल जाने के कारण उसका अधिवेशन बम्बई में आयोजित किया गया। बम्बई में कहाँ पर? देखो अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी में इसका पहला अधिवेशन होता है। इसके अधिवेशन जनरली वर्ष के अंत में ही, दिसंबर नवंबर में ही होते थे। तो पहला अधिवेशन इसका होता है गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में। कहाँ पर? बम्बई में। सबसे पहले इसका नाम रखा गया था भारतीय राष्ट्रीय संघ, लेकिन दादा भाई नौरोजी ने इसका नाम बदल करके भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस नाम रख दिया। इसके टाइम पे जब कांग्रेस का निर्माण हुआ तब उस टाइम पे वाइसरॉय कौन था भारत का? Lord Dufferin. Important है, कई बार पूछा जाता है आपके पेपर में।
कांग्रेस के कुछ इंपॉर्टेंट अधिवेशन हम लोग देख लेते हैं। देखिए, पहला अधिवेशन इसका बम्बई में हुआ, दूसरा कलकत्ता में हुआ, तीसरा मद्रास में हुआ और चौथा हुआ इलाहाबाद में। तो ऐसे समझो कि ये अपना इंडिया है और पहला अधिवेशन ये यहाँ पर बम्बई में हुआ, ठीक है, ये ये मुंबई है। इसके बाद में दूसरा कहाँ हुआ? कलकत्ता में हुआ। तीसरा कहाँ हुआ? मद्रास में हुआ। चौथा हुआ इलाहाबाद में। तो पश्चिम, पूरब, दक्षिण, उत्तर, ठीक है। तो ऐसे हुआ, पहले मुंबई, फिर बंगाल, फिर चेन्नई या मद्रास कहें, और फिर इलाहाबाद। तो पश्चिम, पूरब, दक्षिण, उत्तर ऐसे हुआ। सबसे पहले व्योमेश चंद्र बनर्जी इसके अध्यक्ष बने, फिर दादा भाई नौरोजी, फिर बदरुद्दीन तैयब जी, फिर जॉर्ज यूले, ठीक है। तो पहले देखो बनर्जी ये बंगाली बाबू थे, फिर ये पारसी थे, उसके बाद मुस्लिम बनाए गए, उसके बाद क्रिश्चियन बनाए गए, ठीक। तो आप देख रहे हो कि हर बार इसके जो अध्यक्ष थे वो चेंज किए गए, अलग अलग समुदाय से लिए गए। तो ये याद हो जाएगा, पहला मुंबई, दूसरा बंगाल, फिर मद्रास, फिर इलाहाबाद, ऐसे। फिर पहले में बनर्जी, फिर नौरोजी, फिर तैयब जी, फिर यूले। तो जॉर्ज यूले से क्वेश्चन आता है कि प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष जो कांग्रेस के बनाए गए कौन थे? जॉर्ज यूले थे। कब बनाए गए? अठारह सौ अट्ठासी में। कहाँ की अध्यक्षता की? इलाहाबाद की। तो चार चार जो ये अधिवेशन थे वो याद हो जाएंगे। आगे देखते हैं, उन्नीस सौ पाँच वाला इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें बंगाल का विभाजन हुआ था उन्नीस सौ पाँच में। तो बनारस में इसका अधिवेशन हुआ, किसने अध्यक्षता की? गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है, गोपाल कृष्ण गोखले ने उन्नीस सौ पाँच में अध्यक्षता की थी। उन्नीस सौ छह में जब कांग्रेस का विभाजन हुआ तब कौन था? दादा भाई नौरोजी थे, ठीक है, कलकत्ता में। कहाँ पर हुआ? ज़्यादातर जो महत्वपूर्ण अधिवेशन हुए वो कलकत्ता में ही हुए हैं। तो अब विभाजन हो रहा, बंटवारा हो रहा है किसी चीज़ का, तो उसमें कौन अध्यक्ष रहेगा? दादा, ठीक है, दादाजी ही बंटवारा करवाएंगे। तो दादा भाई नौरोजी कलकत्ता में अधिवेशन हुआ और क्या हुआ यहाँ पे? कांग्रेस का बंटवारा हो गया। फिर उसके बाद में सूरत गुजरात में यहाँ पर अधिवेशन हुआ उन्नीस सौ सात का, रासबिहारी घोष के अध्यक्षता में। यहाँ पर क्या हुआ? गरम दल और नरम दल में कांग्रेस बढ़ गई। उन्नीस सौ आठ में भी डॉक्टर रासबिहारी घोष थे, मद्रास में अधिवेशन हुआ। उन्नीस सौ नौ इंपॉर्टेंट है, मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म हुआ था इसमें, तो मदन मोहन मालवीय, ठीक है, मिंटो मॉर्ले एम एम आ रहा है, तो इसमें भी देखो एम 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 आ रहा है, ठीक है, मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म में देखो एम एम आ रहा है। और तो उन्नीस सौ नौ में ही जो लाहौर में अधिवेशन हुआ मदन मोहन मालवीय ने अध्यक्षता में। उन्नीस सौ दस में सर विलियम वेडरबर्न और ग्यारह में पंडित विशन नारायण धर। पंडित विशन नारायण धर ने ग्यारह में क्या हुआ? दिल्ली दरबार। ग्यारह में क्या हुआ?
दिल्ली दरबार। और दिल्ली दरबार में क्या होगा, पंडित जी भी आएंगे और पूजा पाठ करवाएंगे। तो पंडित विशन नारायण दर याद रह, रहेगा। उन्नीस सौ ग्यारह में इन्होंने अध्यक्षता की, कहाँ पे? कलकत्ता। कलकत्ता में इंपॉर्टेंट अधिवेशन सारे हुए हैं। आगे देखते हैं, उन्नीस सौ सोलह में सारे लोग मिल गए थे, कांग्रेस का गरम दल, नरम दल और मुस्लिम लीग। लखनऊ पैक्ट के नाम से इसको जाना जाता है। लखनऊ में ही अधिवेशन हुआ और इसकी अध्यक्षता की अंबिका चरण मजूमदार, ठीक है, अंबिका चरण मजूमदार के अध्यक्षता में सारे लोग मिल गए। उन्नीस सौ सत्रह में उसके अगले साल एनी बेसेंट जो पहली विदेशी महिला अध्यक्ष बनी, वो कलकत्ता में हुआ अधिवेशन। फिर उन्नीस सौ अठारह में फिर से मदन मोहन मालवीय, अठारह में सैयद हसन इमाम ने भी अध्यक्षता की विशेष अधिवेशन पे। उन्नीस में पंडित मोतीलाल नेहरू ने अमृतसर में, ये इंपॉर्टेंट है, उन्नीस में जलियांवाला बाग केस हुआ, रोलेट एक्ट आया, तो अमृतसर में ही अध्यक्षता हुई। देखो पंजाब में ही केस हुआ और पंजाब में अध्यक्षता, वो कांग्रेस का अधिवेशन भी हुआ। किसने अध्यक्षता की? मोतीलाल नेहरू ने, ठीक है। बीस में वीर राघवाचारी, बीस में ही लाला लाजपत राय स्पेशल अधिवेशन जो हुआ है। इक्कीस में हकीम अजमल खां अहमदाबाद। तो इसमें इंपॉर्टेंट आपको उन्नीस वाला याद रखना है अच्छे से, और सोलह वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, सत्रह वाला भी, ये याद करना है तीन। इसके बाद उन्नीस सौ बाईस आते आते चितरंजन दास आ गए थे सबके सामने। तो उन्नीस सौ बाईस में कौन करेगा? चितरंजन दास। कहाँ पे? गया बिहार में। फिर उसके बाद में तेईस में ही मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने अध्यक्षता की विशेष अधिवेशन की, इसको याद करना है। उन्नीस सौ चौबीस इंपॉर्टेंट है, गांधी जी ने सिर्फ एक ही अध्यक्षता की है, एक ही कांग्रेस का अधिवेशन की अध्यक्षता की है, यह उन्नीस सौ चौबीस में बेलगांव अधिवेशन, ठीक है। फिर उससे उसके बाद में उन्नीस सौ पच्चीस में सरोजिनी नायडू कानपुर में, जस्ट महात्मा गांधी के जस्ट बाद में सरोजिनी नायडू ने अध्यक्षता की। कुछ एक आधा और हैं इंपॉर्टेंट याद कर लेना है। उन्नीस सौ उनतीस बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेंगे। पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में लाहौर में अधिवेशन हुआ, इसी में पूर्ण स्वराज की मांग की गई, ठीक है। पूर्ण स्वराज की मांग कहाँ की गई? लाहौर अधिवेशन में। किसने अध्यक्षता की? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। इसके बाद में एक और याद करना है आपको, उन्नीस सौ अड़तीस में सुभाष चंद्र बोस ने हरिपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता की। उन्नीस सौ उनतीस में भी, उनतालीस में भी वो जीते, लेकिन फिर उन्होंने इसमें त्यागपत्र दे दिया। त्रिपुरी अधिवेशन में अध्यक्षता करने के बाद में उन्होंने कांग्रेस से त्यागपत्र दे दिया। चालीस में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने अध्यक्षता की। फिर एक लास्ट है उन्नीस सौ छियालीस में जे बी कृपलानी स्वतंत्रता के समय अध्यक्ष थे, ये पूछा जाता है कभी कभार। मेरठ में अधिवेशन हुआ इसका।
तो इसी के साथ ही हम लोगों ने टोटल पचास क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए हैं और आपने देखा होगा कि पचास क्वेश्चंस में ही हमने लगभग लगभग पूरी modern history कवर कर ली है। तो आपको कमेंट करके ये ज़रूर बताना है कि वीडियो आपको कैसी लगी और ये पचास क्वेश्चंस आपके लिए कितना इम्पोर्टेंट है, कितना ज़्यादा वैल्यूएबल है, ये भी आपको बताना है। और इसको एक दो बार आप वीडियो देखेंगे तो सारे क्वेश्चंस आपको याद भी हो जाएंगे। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को आप लोग लाइक ज़रूर कर दें अगर आपको पसंद आ रही है, वीडियो को शेयर कर दें अपने दोस्तों को। जो बच्चे किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं उनको ये वीडियो ज़रूर शेयर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching Sankalp Maths.